नमस्ते दोस्तों, Sanatana Dharma के आस्था के केंद्र मंदिर के बारे में कौन नहीं जानता। पूरे विश्व में Sanatana Dharma के मंदिर पाए जाते हैं, चाहे इंडोनेशिया हो, इजराइल हो या सऊदी अरब। इन जैसे देशों में भी हमारे Sanatana Dharma के मंदिर पाए जाते हैं। जितना पुराना हमारा Sanatana Dharma है, उतना ही पुराना इतिहास हमारे मंदिरों का भी है। कई मंदिर तो इतने पुराने हैं कि आज केवल उनके अवशेष बचे हैं, जिनके पीछे कारण हमारे देश पिछले एक हज़ार साल में झेले आक्रमण है। कितने ही आक्रमणकारी आए, उन्होंने हमारे आस्था के केंद्रों को पूरी तरह नष्ट करने के प्रयास किए। कई मंदिरों को तोड़ा गया और कई की हत्याएं की गई। आज हम उन मंदिरों के बारे में जानेंगे जिन्होंने कई आक्रमण झेले, पर अपनी आध्यात्मिक आस्था के कारण भी यह मंदिर अस्तित्व में है। आज हम उन मंदिरों के बारे में जानेंगे जो एक हज़ार साल से भी पुराने हैं तथा अपनी शिल्पकला व अद्भुत शिल्पकारी के कारण आज भी बहुत प्रसिद्ध हैं। आइए जानते हैं उन मंदिरों के बारे में। श्री रंगानाथ स्वामी टेम्पल। यह मंदिर तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में स्थित है। यह श्री रंगानाथ स्वामी अर्थात भगवान विष्णु को समर्पित है। यह दक्षिण भारत से भव्य व खूबसूरत मंदिर है। इसे छठी और नौवीं शताब्दी के मध्य में बनवाया गया था। यह मंदिर एक सौ छप्पन एकड़ में फैला हुआ है, जिसे दुनिया का सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है। दूसरा बद्रीनाथ मंदिर। प्रसिद्ध बद्रीनाथ मंदिर के बारे में कौन नहीं जानता। यह मंदिर उत्तराखंड के बद्रीनाथ शहर में मौजूद है। यह भगवान विष्णु को समर्पित है। कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने सबसे पहले यहीं पर कदम रखा था। चार धामों में बद्रीनाथ प्रमुख स्थान रखता है। यह मंदिर आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित है। द्वारिकाधीश मंदिर गुजरात राज्य में स्थित है। यह भगवान कृष्ण को समर्पित है। इस मंदिर को जगत मंदिर के नाम से जानते हैं। यह मंदिर 500 नहीं, 1000 नहीं, बल्कि 2500 साल पुराना है। पुरातात्विक तथ्य भी इसका उल्लेख करते हैं। कुंभेश्वर मंदिर। यह मंदिर तमिलनाडु राज्य के कुंभकोणम में स्थित है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर को नौवीं शताब्दी में बनवाया गया था, जो कि तीस हज़ार एक सौ इक्यासी वर्ग फुट के विशाल क्षेत्र में फैला है। बृहदेश्वरा मंदिर। बृहदेश्वर या बृहदेश्वरा मंदिर तमिलनाडु के तंजावुर शहर में मौजूद है। यह भी भगवान शिव को समर्पित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसे राज राजेश्वरम या पेरुवुदेरा कोरम नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर का निर्माण 1010 ईस्वी में पूरा हुआ था। सोमनाथ मंदिर। भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से पहला ज्योतिर्लिंग सोमनाथ मंदिर है। अपनी प्रतिष्ठा के साथ अपने ऊपर हुए आक्रमणों के लिए भी यह मंदिर जाना जाता है। यह मंदिर गुजरात के सौराष्ट्र में वेरावल के पास प्रभास पाटन में मौजूद है। यह भगवान शिव को समर्पित है। यह मंदिर को सातवीं शताब्दी के मध्य में बनाया गया था, परंतु इस मंदिर का अस्तित्व पुराणों में बहुत पहले ही बताया गया है। इस मंदिर को अनेक बार नष्ट किया गया और बनवाया गया।
कैलासा मंदिर, यह मंदिर एक शिल्पकारी का अद्भुत नज़ारा है पेश करता है। इस मंदिर को एक पहाड़ काट कर बनाया गया है और उस समय बनाया गया था जिस समय कोई भी आधुनिक औजार नहीं थे, जो अपने आप में हैरत में डालता है। इसका निर्माण आठवीं शताब्दी में किया गया था। श्री अंबरनाथ मंदिर, यह मंदिर मुंबई शहर में मौजूद है। इसे अम्बेश्वर शिव मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस मंदिर के निर्माण को लेकर भी एक पौराणिक मत है। इस मंदिर का निर्माण पांडवों ने एक चट्टान काट कर बनवाया था। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर का निर्माण एक हज़ार साठ ईस्वी में हुआ होगा। ये ऐतिहासिक मंदिर वाधवान नदी के तट में स्थित है। यह कहना तो बहुत मुश्किल है कि Sanatana Dharma का सबसे पुराना मंदिर कौन सा है, परंतु सभी पंथ और संप्रदाय अपने अपने मत के अनुसार दावा करते हैं कि हमारा मंदिर सबसे पुराना है। इसके पीछे कारण Sanatana Dharma का लंबा चौड़ा इतिहास है। इन मंदिरों का संरक्षण करना हमारा दायित्व है। प्राचीन समय में इन मंदिरों का बहुत ही बड़ा अस्तित्व था और महत्व था। अनेक लोगों ने इन मंदिरों को बचाने के लिए अपने प्राण दे दिए। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप सोमनाथ मंदिर के ऊपर एक डिटेल वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में जय श्री राम लिखें और ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय Sanatana Dharma.